आज हरतालिका तीज की आप सभी को शुभकामनाएँ। वीडियो में पूजा का शुभ मुहूर्त जानेंगे और साथ ही आज घर पर किए जाने वाले सर्वश्रेष्ठ उपाय जो कि आपको बहुत सुख देंगे, जीवन की हर एक कामना सिद्ध करने में सहायक होंगे। देर न करते हुए शुरू करते हैं। जैसे कि आज का दिन चमत्कारी है, आप जानते होंगे आज की पूजा सुबह की जाती है और प्रदोष काल में तो आज भाग्य बदलता है। हालाँकि कई भक्तजन रात्रि जागरण और विशेष नियम और रात्रि पूजा का भी विधान करते हैं अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार, परंतु आज प्रदोष काल का समय जो है वह सबसे विशेष माना जाता है। वीडियो ध्यान से सुनिएगा, अंत तक बने रहिएगा। जैसा कि आप जानते होंगे आज के दिन के कई उपाय हैं जो सरलतम तरीके से अगर घर पर कर लेते हैं तो निश्चित रूप से जो भी आपकी दिक्कत है उसका निदान हो जाएगा। सबसे पहले पूजा का शुभ मुहूर्त जान लेते हैं। सुबह की तो पूजा हम सभी ने कर ही ली है और जो है अब शाम का महत्वपूर्ण समय जो कि अपने आप में अद्भुत है, जिसे प्रदोष काल कहा जाता है। इस समय पार्थिव शिवलिंग का निर्माण, दीपदान और शाम की पूजा बहुत विशेष होती है। तो शाम को आज प्रदोष काल का समय जो पंचांग में लिखा गया है बिल्कुल सटीक, वह जो है समय पाँच बजकर पचास मिनट से सात बजकर बीस मिनट के आसपास हो रहा है। हालाँकि इस समय आप पूजा शुरू करते हुए रात्रि नौ, दस, ग्यारह बजे कभी भी कर सकते हैं, परंतु इस समय आप शुरू कर लीजिए। देखिए कई क्षेत्रों में अलग-अलग पूजा होती है, लंबी पूजा विधान का नियम है, तो उस अनुसार आप पूजन करिएगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। इस समय आप पूजा शुरू कर लीजिए जो कि आज प्रदोष काल का सर्वश्रेष्ठ समय है, पाँच बजकर पचास मिनट से सात बजकर बीस मिनट। थोड़ा बहुत दो चार पाँच मिनट का अंतर हो सकता है, परंतु अपने पंडित ब्राह्मण जी से जो सटीक जानकारी देते हैं पंचांग में लिखित, उनसे पता करेंगे तो वही यह समय बताएँगे। तो आप नोट डाउन करते हुए चलिएगा। अब आज प्रदोष काल का समय तो हमने जाना जिस समय आपको पूजन पाठन करना है, परंतु इस समय को भी नोट डाउन करते हुए चलिएगा जब आप व्रत खोलेंगे। जैसे आज व्रत खोलेंगे तो दूसरे दिन व्रत को पारणा किया जाता है, व्रत खोला जाता है, तो वह सात सितंबर शनिवार की सुबह छः बजकर चौदह मिनट से सात बजकर पंद्रह मिनट के मध्य हो रहा है। इस समय पूजा व्रत उपवास आप खोल लेते हैं, हालाँकि देर रात तक। शुभ समय का अर्थ यह होता है कि इस समय हमें कार्य शुरू कर लेना चाहिए, भले ही वह लंबे समय तक चलता रहे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है जी, यह ज्ञानवर्धक जानकारी आपके लिए उचित रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। बढ़ते हैं प्रथम में किए जाने वाले उपाय। जो नारी यह सिंदूर का उपाय कर लेती है ना, वह सौभाग्यवती होती है। उसके घर में पति बच्चों से उसे प्रेम मिलता है और पति की लंबी आयु मिलती है। यह गुरुजी ने विशेष उपाय आपने सुना होगा, बताया है। गुरुजी कहते हैं जो आपका सिंदूर है, जिससे आप सिंदूर में मांग भरते हैं, या अलग से एक नया थोड़ा सा सिंदूर लाकर आज के दिन या किसी विशेष तिथि पर जब माँ गौरी का दिन हो, उस दिन आप सभी को माता पार्वती के मंदिर में जाकर उन्हें सिंदूर समर्पित करना चाहिए। फिर प्रार्थना कर कर कि हे माता गौरी, आज की दिव्य तिथि में मेरे परिवार में मेरा सौभाग्य बढ़े ऐसी प्रार्थना कर कर थोड़ा सा आपसे मैं सिंदूर ले जा रही हूँ। अर्थात उन पर चढ़ाया हुआ थोड़ा सा सिंदूर आप उनसे मांग कर लाती है और अपने सिंदूरे में इसे थोड़ा सा भर कर रख लेती है और उस सिंदूरे का आप प्रयोग करने लगती हैं उस सिंदूर का, तो इससे आपके सौभाग्य में वृद्धि होती है, पति की लंबी आयु होती है। माँ पार्वती ने आज कठोर तप करके माँ पार्वती ने महादेव को प्राप्त किया था, यह इसलिए सरल सा कार्य बताया जाता है। तो करके देखिएगा, निश्चित रूप से जो चाहेंगे वह आज के दिन आप प्राप्त कर लेंगे। तो इस तरह से यह प्रथम वाला कार्य आपको करना है। थोड़ा सा सिंदूर ले जाइए, दीपदान या पूजा पाठ करेंगे या घर पर ही करेंगे तो माता पार्वती से थोड़ा सा सिंदूर आप जरूर से लीजिएगा। हालांकि यह कार्य माताएं बहनें करती जरूर से हैं जिन्हें इस बारे में पता होगा। बढ़ते हैं दूसरे दीपदान के उपाय की तरफ। जैसे कि आज है शुक्रवार की पावन पवित्र तिथि और महादेव और माँ पार्वती का सबसे बड़ा विशेष दिन है। व्रत उपवास नहीं भी कर सकते हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं, कहीं आसपास मंदिर है तो वहाँ चले जाइए, नहीं तो अपने घर के आसपास जहाँ पर भी आज के दिन हरतालिका तीज का पूजन हो रहा हो, फुलेरा बंध रहा हो, वहाँ पर नौकरी प्राप्ति वाले, विवाह, पुत्र प्राप्ति, रोग, कर्ज, संकट सभी व्यक्ति इस कार्य को कर सकते हैं। आप सभी को एक गोल बत्ती का सुंदर दीपक ले जाना है जिसमें आपको घी भर लेना है अच्छी तरह से। अगर संभव हो तो अपनी तरफ से विधि विधान से पूजा सामग्री भी लेकर जाइएगा। सबसे पहले शिवलिंग पर आप, आप जो पूजा सामग्री लेकर गए हैं वह समर्पित करें और गोल बत्ती का घी का दीपक अपनी तरफ से जहाँ पर भी फुलेरा बंधा हो या फुलेरा नहीं भी बंधा है तो भी आप दीपदान कर कर आइएगा आज के दिन। साथ के साथ पांच पेड़ों की पत्ती आज को दे, आज आप सभी को देर रात्रि तक ले जानी है महादेव के मंदिर में। किसी भी पांच पेड़ की पत्ती ले जा सकते हैं, आम, अशोक, बेलपत्र, शमी, आंवला, कोई भी पांच पेड़ की या सात पेड़ की पत्ती ले जाइए, क्योंकि आज के दिन महादेव और माँ पार्वती पत्ती हरी चीज़ों से प्रसन्न होते हैं, फूल पत्तियों से ही उनका विशेष श्रृंगार किया जाता है। तो अपनी मनोकामना कहकर फुलेरा के दर्शन कर कर दीप लगाकर जो भी बात है वह कर कहकर आज पांच पेड़ों की पत्ती शिवलिंग पर जरूर से चढ़ा दीजिएगा। निश्चित रूप से दीपक लगाकर पांच पेड़ों की पत्ती आप समर्पित कर कर फुलेरा दर्शन कर लेते हैं और अपनी मनोकामना फुलेरा को देख देख कर मांग लेते हैं तो कोई भी ऐसी जो परेशानी है जो परेशान कर रही है उसका निदान हो जाता है। अगर ऐसी दिक्कत है कि फुलेरा कहीं नहीं बधा है अपने क्षेत्र में तो कोई पैसा समय तो लगना ही नहीं है। एक छोटी सी बांस की डलिया ले लीजिए, या डलिया नहीं भी है तो शिवलिंग के ऊपर कोई ना कोई वस्तु रखी ही होती है, जैसे जो है जिसमें से बूंद बूंद करके पानी टपकता है वह तो होता ही है शिवलिंग के पास में, शिव मंदिर में या घर पर पांच पेड़ों की पांच जो है मालाएं बनाएं और उनसे फुलेरा का आप निर्माण करें। आज फूलों की माला, फूल से श्रृंगार से महादेव प्रसन्न होते हैं और बरकत परिवार में देते हैं। तो फुलेरा आप शिवलिंग पर जरूर बंधवाएं, उसका दर्शन करें। साल भर में ही किया जाता है यह कार्य और भाग्य की रेखा इससे बदल जाती है, तो यह कार्य भी आप कर सकते हैं। तो यह बात हो गई आज के दिन आप जो है जैसे रोग से परेशान हैं तो आज के दिन बेलपत्र पेड़ के नीचे गुरुजी ने कहा है एक दीपक लगाना है और महादेव से कहना है कि हे महादेव, आज की दिव्य तिथि में मैं रोग से परेशान हूँ। आपने शुक्र देवता को रोग दूर करने के लिए यह महासंजीवनी मंत्र दिया था, वह मैं जाप करने जा रही हूँ, वह स्मरण करने जा रही हूँ। मेरे जीवन में जो रोग पनप रहे हैं उनका निदान करें, ऐसी प्रार्थना करते हुए बेलपत्र वृक्ष के नीचे दीपक लगाकर आप महामृत्युंजय मंत्र की एक माला का जाप, एक माला नहीं कर सकते हैं तो ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितना आप स्मरण कर सके, जितना आप मुख से बोल सके। बेलपत्र पेड़ के नीचे शुक्र देवता को आपने मंत्र दिया था, मेरे भी कष्ट हरें, संजीवनी मंत्र का स्मरण करने जा रही हूँ, ऐसी प्रार्थना करते हुए देर रात्रि तक कर लेते हैं तो निश्चित रूप से समस्याओं का निदान हो जाता है। तो देर रात्रि तक आज आप सभी को जो है यह कार्य कर लेना है। फुलेरा दर्शन के साथ साथ यह कार्य भी आप रोग मुक्ति के लिए बेलपत्र पेड़ के नीचे दीप लगाकर कर लेते हैं तो निश्चित रूप से कामना सिद्ध हो जाती है। सिंदूर समर्पित करने वाला भी कार्य कीजिए, फुलेरा दर्शन वाला भी कीजिए, कुल मिलाकर जो आपसे बन पड़े उस स्वरूप में आप कार्य कर सकते हैं। साथ के साथ एक सर्वश्रेष्ठ उपाय जो कि आज सभी को करना चाहिए, बिना व्रत के भी कर सकते हैं, वह है पार्थिव शिवलिंग का निर्माण। आज के दिन माता पार्वती ने स्वयं पार्थिव शिवलिंग का निर्माण किया था, जिसके प्रताप से उन्होंने महादेव को प्राप्त किया था। तो आप सभी को आज के दिन फुलेरा बनाए ना बनाए कोई विशेष कार्य नहीं कर सकते हैं, परंतु प्रदोष काल में अपने ही घर के गमले में या अपने ही घर के मंदिर में आपको एक मिट्टी का छोटा सा शिवलिंग बनाना चाहिए। उस पर आपको विधि विधान से पूजन करें, दीप प्रज्वलित कर कर विधान से पूजन कर कर आज हरतालिका तीज व्रत का भाव करते हुए मन की कामना कहते हुए जो भी है विवाह मनोकामना का जो भी है, संतान, रोग, कर्ज, कुल मिलाकर कहने का अर्थ है, कहने के बाद आप उसे विसर्जित कर दीजिए। आज प्रदोष काल में जो पार्थिव शिवलिंग साधारण सरल तरीके से बिना उपवास के भी बनाकर पूजन कर लेता है, यकीन मानिए उसके भाग्य बदल जाते हैं और जीवन में आने वाली विपत्ति सदा सर्वदा के लिए कट जाती है। करके देखिएगा, लाभ निश्चित रूप से होगा, कष्ट कर्ज इत्यादि से मुक्ति मिलेगी और हर स्वरूप में आप सुख पाएंगे। तो यह कार्य करें। साथ के साथ कुछ भी नहीं कर सकते तो अपने घर के मंदिर में आप सभी या महादेव के मंदिर में कोई ना कोई सफ़ेद फूल से श्रृंगार, पीले फूलों से श्रृंगार, 108 बेलपत्र, 108 चावल से श्रृंगार, 108 कोई सी भी वस्तु से आप श्रृंगार कर सकते हैं, क्योंकि आज का दिन कोई साधारण नहीं है। आज का दिन भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने के लिए है। आज के दिन जैसे कि अक्षत जो कि चावल अपने आप में अद्भुत माने जाते हैं, 108 चावल के दाने भी आप अगर आज शिवलिंग पर समर्पित करते हैं तो भी भाग्य की रेखाएं बदल जाती हैं। हारी बीमारी से परेशान है तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आपको आंवले की पत्ती, आंवले का चूर्ण, आंवला आपको मिल जाए तो वह जल के लोटे में डालकर आपको शिवलिंग पर नौ बजकर पंद्रह मिनट की तिथि पर कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए। जल के लोटे में आंवला जरूर से मिश्रित करना है, इस बात का ध्यान रखें। शिवलिंग पर जल चढ़ाने के बाद आप सभी विशेष तौर पर वह जल थोड़ा सा प्राप्त करने के बाद वह जल जो है आचमन करना है, थोड़ा सा ग्रहण करना है और जो व्यक्ति बीमार है उसे खास तौर पर यह उपाय करना चाहिए। कुंदकेश्वर महादेव का नाम ही पर्याप्त है। आंवले की जो पत्तियां हैं वो है आसानी से उपलब्ध हो पाएंगी। नौ बजकर पंद्रह मिनट पर घर पर यह कार्य कीजिएगा। हर हर।